UDID कार्ड भारत सरकार की एक महत्रकांशी परियोचना है, जिसके दुआरा दिव्यांग चनों को एक विशेश दिव्यांगता पहचान पत्र प्रदान किया जाता है, जो कि दिव्यांगों के लिए उपलब्द सुविधाओं और योजनाओं को प्राप्त करने में उपयोगी सिद्ध होता है, इस कार्ड को सरल, सुगम में एवं सुरक्षित रखने के लिए अब इसे डिजी लॉकर के साथ भी चोड़ दिया गया है, आईए पहले जानते हैं कि डिजी लॉकर क्या है और इसका उपयोग कैसे करते हैं, डिजी लॉकर भारत सरकार द्वारा पत्रों को कभी भी इस्तमाल किया जा सकता है और वेरिफिकेशन के लिए भी इसका प्रियोग किया जा सकता है, यह दस्तावेश आईटी एक 2000 के अनुसार मूल दस्तावेश के समतुल्य है, तो आईए विस्तार से जाने डिजी लॉकर को कैसे इस्तमाल कर सकते हैं और इस ए दाउनलोड करके इंस्टॉल कर लें, ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करें, दिये गए पेज पर गेट स्टार्टिड के ऑप्शन पर क्लिक करें, इसके बाद दिये गए विकल्पों में से अपने विकल्प का चैन करें, यदि आप पहले से ही खाता धारक हैं, तो साइन इन के विकल्प का चैन करें, और यदि आप पहली बार इस एप्लिकेशन को इस्तिमाल करने जा रहे हैं, तो क्रियेट एकाउंट के विकल्प का चैन करें, क्रियेट एकाउंट के विकल्प का चैन करने के बाद आपसे अधार नंबर को दर्ज करने के लिए कहा जाएगा, दिये दिएके box में दर्ज करके submit के बटन पर क्लिक करते ही आपका account create हो जाएगा इसके बाद दिएके box में अपना कोई भी सिक्यूरिटी पिन दर्ज करें जोकी आपको असानी से याद रहे यह security पिन वही होगा जिसे आफ हर वार डिजी लोकर application को iopen करने के लिए दर्ज करें मैं harvest किन होकर इसके मुख्य प्रष्ट पर पहुंच जाएंगे मुख्य प्रष्ट पर सरकार द्वारा माननेता प्राप्त सभी संस्थानों का विवरण है और इन सभी संबंधित संस्थानों और विभागों के द्वारा निर्गत किये जाने वाले प्रमान पत्रों को आप डिजी UDID कार्ड को DigiLocker में सेव करने के लिए आप दिव्यांग जन सशक्तिकरण विभाग पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद अपना UDID नंबर अंकित करें। एक बार डाउनलोड होने के बाद यह कार्ड आपके DigiLocker एकाउंट में हमेशा के लिए सेव हो जाएगा। कथा जरूरत पढ़ने पर आप कभी भी इसका उपयोग कर सकते हैं। इसी तरह अन्य सभी डिपार्डमेंट से सम्मंदित डाउनलोड कर सकते हैं। DigiLocker में डाउनलोड किये जाने वाले सभी डाउनलोड हमेशा के लिए सेव हो जाते हैं। जिन्हें आप होम स्क्रीन पर दिये गए इशू डॉक्युमेंट के ऑप्शन पर जाकर प्राप्ट कर सकते हैं। यदि आप इन सभी डॉक्युमेंट से सम्मंदित जानकारी प्राप्ट करना या दूसरों के साथ शेयर करना चाहते हैं। तो फाइल के आगे बने तीन डॉट पर क्लिक करें। दिये गए विकल्पों में से अपने विकल्प का चैन करें। डिजी लॉकर आपको वैस सभी दस्तावेज भी सेव करने का ऑप्शन देता है जो दिये गए किसी कार्याले से सम्मंदित नहीं है। इसके लिए मुख्य पेज पर उपर की तरफ बनी तीन लाइनों पर क्लिक करें। और अपलोड डॉक्यूमेंट के विकल्प का चैन करें। अपलोड पर क्लिक करें और पहले से ही स्कैन डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करके अपलोड कर सकते हैं। परंतु ध्यान रहे यह सभी दस्तावेज मूल दस्तावेज की समतुल्ले नहीं होंगे इसके अलावा यदि आप डिजी लॉकर से सम्मंदित कोई भी जानकारी या सहयता प्राप्त करना चाहते हैं तो मुख्य पेज पर उपर की तरफ बनी तीन लाइनों पर क्लिक करें अपनी जरूरत के अनुसार विकल्प का चैन करें इन्ही विकल्पों में से आप QR कोट स्कैनर के विकल्प की सहयता से किसी भी दस्तावेज की वैद्दता की जांच कर सकते हैं इस परकार अपने UDID कार तथा अन्य परमान पत्रों एवं दस्तावेजों को सुरक्षित रखने के लिए डिजी लॉकर एक अत्यंत सरल, सुखधम एवं सुलब तरीका प्रदान करता है